आज का वीडियो बहुत ही रिक्वेस्टेड वीडियो है। वीडियो है शन साउंड के ऊपर। Words like vision, inspection, suspicion, mansion, passion, इन सब में शन साउंड आता है, बट स्पेलिंग शन साउंड की ऑलमोस्ट सब में अलग अलग है। तो आज हम देखेंगे कि शन साउंड को कितने तरीकों से लिख सकते हैं, यानी कितनी स्पेलिंग्स होती हैं, कौन सी स्पेलिंग कब यूज होती है, उससे रिलेटेड रूल्स देखेंगे। वैसे रूल्स के लिए तो यूट्यूब पे बहुत से वीडियोस हैं। तो इस वीडियो में क्या अलग है? इस वीडियो में ये अलग है कि आपको रूल्स तो पता चलेंगे, साथ में ही बच्चे को किस एज में पढ़ाना है एंड किस तरीके से पढ़ाना है ये भी पता चलेगा। नमस्ते, मैं हूं पर्णिका, एक Preschool teacher और एक certified phonics trainer. मेरे बच्चों के लिए ऑनलाइन क्लासेस चलते हैं जिसमें चार साल से लेके करीब दस ग्यारह साल तक के बच्चों के लिए डिफरेंट बैचेस हैं। बैच साइज छोटा है तो बच्चों पे इंडिविजुअल ध्यान दिया जाता है एंड काफ़ी इंटरैक्टिव क्लासेस हैं। साथ ही बड़ों के लिए यानी एडल्ट्स के लिए वर्कशॉप या आप टीचर ट्रेनिंग बोल सकते हैं, ये भी रहता है। सर्टिफाइड प्रोग्राम है ये, तो आप इसको करने के बाद अपने क्लासेस खोल सकते हैं, स्कूल्स में अप्लाई कर सकते हैं या फिर अपने खुद बच्चे को घर पे पढ़ा सकते हैं। दोनों के बारे में डिटेल्स जानने के लिए mummytuberindia at the rate Gmail dot com पे ईमेल ड्रॉप करिए। So let's begin with the topic. Sound जो होता है वो jolly phonics ग्रुप सिक्स में आता है। ये एक डायग्राफ होता है, यानी एस और एच मिला के श साउंड बनाते हैं। इसी का एक्सटेंशन है शन साउंड। तो जब बच्चे को श साउंड अच्छे से आ गया हो तब हम आगे प्रोसीड करते हैं। अगर आप मुझसे एज पूछे तो ये about eight, eight and half years के बच्चों के लिए ये जो ऑल्टरनेटिव स्पेलिंग्स हैं, रूल्स हैं, ये अप्रोप्रिएट होता है। क्लास वाइज बात करें तो क्लास थ्री एंड अबव के बच्चों के लिए ये है, बट जैसे मैंने हमेशा कहा है कि सारे बच्चे अलग होते हैं। कई बच्चे इससे कम एज में भी ये सीख जाते हैं टॉपिक एंड कई बच्चे इससे बड़े एज में ये सीखते हैं। तो ये आपको देखना है कि आप जिस बच्चे को पढ़ा रहे हैं वो प्रिपेयर्ड है कि नहीं ये टॉपिक पढ़ने के लिए। मैंने आपको इन जनरल बता दिया है कि एट प्लस ईयर्स के बच्चों के लिए है, या क्लास वाइज बात करें तो ग्रेड थ्री ऑनवर्ड्स के बच्चों के लिए।
Basically there are four main ways to write shun sound, T I O N, C I A N, S I O N and double S I O N. इसके अलावा भी कुछ अनकॉमन तरीके होते हैं जो हम एंड में देखेंगे।
ये हैं कुछ प्री रिक्विजिट्स, यानी शन साउंड पढ़ाने से पहले बच्चों को क्या आना चाहिए। वर्ब्स, नाउन्स की नॉलेज होनी चाहिए, इन डेप्थ नॉलेज नहीं बट बेसिक नॉलेज तो होनी चाहिए। साथ में ही उनको ये भी पता होना चाहिए कि रूट वर्ड या बेस वर्ड क्या होता है। ये स्लाइड में मैं लिखना भूल गई हूँ, बट रूट वर्ड या फिर बेस वर्ड की नॉलेज होनी चाहिए। And finally basic suffixes such as a, ed and ing पता होने चाहिए। सबसे पहले हम देखते हैं most common way to write shun sound, that is T I O N. Suffix T I O N का मतलब ही यही होता है कि कोई स्टेट इंडिकेट करता है, कंडीशन, एक्शन, प्रोसेस या रिजल्ट इंडिकेट करता है। जब बेस वर्ड के एंड में टी हो
या टी ई हो एंड जैसे ऊपर लिखा है कि कोई प्रोसेस है या एक्शन है, तब टी आई ओ एन वाला शन होता है। फॉर एग्जाम्पल इलेक्ट, अब इसको हम इलेक्शन बोलेंगे तो टी आई ओ एन वाला शन लगाएंगे। डाइजेस्ट, एंड में टी है तो डाइजेशन टी आई ओ एन लगेगा। रेडिएट, एलेट, नाउ इनमें एंड में टी ई दोनों है तो ई को ड्रॉप करेंगे और फिर टी आई ओ एन लिखेंगे। इस स्लाइड में भी वही सब मेंशन्ड है। एक चीज़ और, जैसे फॉर एग्जांपल लास्ट में आप देखिए वर्ड इवॉल्व, इसमें एंड में टी या टी ई नहीं है बट स्टिल एवोल्यूशन की स्पेलिंग में टी आई ओ एन आ रहा है। एंड ये सब छोटी छोटी चीज़ें के लिए कोई एग्जैक्ट रूल नहीं होता है तो बच्चों को लर्न करना पड़ता है। The second way to write shun sound is with C I A N. इसका रूल काफ़ी सिंपल है, जब भी कोई ऑक्यूपेशन या जॉब डिस्क्राइब होता है तो सी आई ए एन वाला शन लगता है। Musician, electrician, beautician, magician. Nouns ending in C I A N, अगर बेस वर्ड के एंड में सी है तो पूरा सी आई ए एन वापस से नहीं लगाना है, सिर्फ आई ए एन लगाना है। ऑप्टिक, ऑप्टिक के एंड में सी है तो O P T C I A N, optician. अगर बेस वर्ड सी और एस से एंड हो रहा है तो सिर्फ एस हटाना है, सी रहने देना है और फिर आई ए एन लगाना है, like physician. Other changes are also possible like technique का टेक्नीशियन, एंड कोई एग्जैक्ट रूल नहीं है कि क्यों ऐसा हुआ। The next spelling to write shun sound is S I O N. Some nouns end in S I O N. अगर बेस वर्ड के एंड में एस ई आ रहा है तो आपको ई ड्रॉप करना है और आई ओ एन लगाना है, like revise changes into revision. अगर बेस वर्ड के एंड में डी या डी ई आ रहा है तो आपको डी को ड्रॉप करना है या फिर ई की ज़रूरत पड़े तो ई को भी ड्रॉप करना है एंड आई ओ एन लगाना है, लाइक इरोड का erosion, pretend, pretension. Most of the times अगर आपको शन साउंड सुनाई देता है लेटर एल के बाद, तब आपको एस आई ओ एन वाला शन यूज करना है, like compulsion. Let's see double S I O N shun कहाँ यूज होता है। कुछ नाउन्स एंड होते हैं डबल एस आई ओ एन में, इसीलिए मैंने शुरुआत में कहा था कि नाउन्स, वर्ब्स, इन सब का बेसिक नॉलेज इंपॉर्टेंट है बच्चे के लिए। अगर आपको ये पूरा पूरा वर्ड मिशन किसी नाउन में सुनाई दे तो समझ जाइए डबल एस आएगा। लाइक परमिशन, परमिशन में मिशन आ रहा है ना, तो M I double S I O N आएगा। सबमिशन, सबमिशन में भी मिशन आ रहा है तो यहाँ पे भी डबल एस है। अगर बेस वर्ड या फिर रूट वर्ड के एंड में ऑलरेडी दो एस हैं तो हमें डबल एस आई ओ एन नहीं लगाना है, सिर्फ आई ओ एन लगाना है। For example possession.
अगर बेस वर्ड के एंड में आपको ये थ्री लेटर्स दिख रहे हैं एम आई टी, तब भी डबल एस आई ओ एन वाला शन लगेगा। फॉर एग्जाम्पल वर्ड एडमिट, तो A D M I double S I O N admission. Let's see some uncommon ways to write shun sound. S I A N like in Asian, Russian, etc. X I A N like in word complexion, C I O N like in word coercion, suspicion, etc. S H I O N like in words fashion, cushion, etc. And C E A N like in the word ocean, etc.
तो ये तो हमने देखे शन साउंड कितने तरीकों से लिखा जाता है एंड उनके रूल्स देखे। अब बात आती है कि आपको कौन सा पहले पढ़ाना है या कौन सा बाद में। इसका कोई एग्जैक्ट सीक्वेंस नहीं है, but yes C I A N shun sound है, ये I prefer to teach in my classes सबसे पहले। रीज़न इज काफ़ी सिंपल है एंड श्योर शॉर्ट है। एक बात मैं ये कहना चाहूँगी कि एक टाइम पे आप एक ही शन का स्पेलिंग पढ़ाएं। तो जैसे अगर आपने आज सी आई ए एन पढ़ाया तो उसको प्रैक्टिस कराइए एक दो दिन, या बच्चे को ज़्यादा टाइम की ज़रूरत है तो ज़्यादा दिन प्रैक्टिस कराइए एंड फिर टी आई ओ एन वाला कराइए, फिर उसके बाद आप नेक्स्ट वाला कराइए। जब आपने सारे शन साउंड के स्पेलिंग पढ़ा लिए हों, उससे रिलेटेड हर शन साउंड से रिलेटेड जो भी स्पेलिंग है वो आपने पढ़ा लिया है। अब बारी आती है एक साथ प्रैक्टिस कराने की, यानी अलग-अलग करा लिया फिर उसके बाद एक साथ। एक साथ प्रैक्टिस कराने का एक बहुत अच्छा आइडिया है न्यूज़पेपर के थ्रू। तो आप बच्चे को न्यूज़पेपर का एक छोटा सा आर्टिकल दे दीजिए या कोई बच्चों की मैगजीन का एक स्टोरी दे दीजिए, छोटी स्टोरी दे दीजिए, ज़्यादा चार पाँच पेजेस की मत दीजिए, one page two pages are enough. अब बच्चे से कहिए कि रीड करो और रीड करते करते जितने भी वर्ड्स हैं जिनमें शन साउंड आ रही है वो हाईलाइट करो या अंडरलाइन करो। तो जो भी शन का स्पेलिंग हो रहा हो, T I O N, S I O N, C I A N, जो भी आ रहा है उससे मतलब नहीं है। अगर साउंड आ रहा है तो आपको वर्ड को हाईलाइट करना है या अंडरलाइन करना है। अब आप इन वर्ड्स को डिस्कस करिए कि कौन से नाउन्स हैं ये, ठीक है, एंड इसका मीनिंग क्या है। देखिए, जब भी आप बच्चे को नया वर्ड पढ़ाते हैं, अगर साथ में उसका मीनिंग भी पढ़ाया जाए और उससे भी अगर आप हो पाए आपसे तो उसका यूसेज पढ़ाया जाए एक सेंटेंस में, सिंपल सेंटेंस में, तो वो बच्चे को काफ़ी टाइम तक याद रहता है, मतलब काफ़ी टाइम तक क्या याद ही रहता है। आप इसी एक्टिविटी का एक वेरिएशन कर सकते हैं। अभी तो हमने शन साउंड वाले वर्ड्स को अंडरलाइन किया या हाईलाइट किया। अब आप ये कर सकते हैं कि उसको एक पैसेज की तरह दे दें, ठीक है। तो आपने बच्चे को स्टोरी दी और ब्लैक पेन से या ब्लैक मार्कर से वो वर्ड जो शन साउंड वाला वर्ड है आपने हटा दिया एंड ऑप्शंस दे दिए। फॉर एग्जाम्पल, अगर मान लीजिए एक स्टोरी है जिसमें मैंशन, कैसल्स का uh, के बारे में है, तो द मैंशन वॉज बिग, तो मैंशन आपने डार्क कलर से कर दिया, ठीक है, मतलब उसको हटा दिया या फिर दूसरे नोटबुक पे कॉपी कर दिया। द डैश वॉज बिग. अब मैंशन के दो स्पेलिंग लिख दिए, एक सही लिख दिया M A N S I O N और एक लिख दिया M A N T I O N. बच्चे को करेक्ट ऑप्शन चूज करके उस जगह फिल करना है।
Now I know कि सब बच्चों को Phonics नहीं पता होता है because it's a relatively new concept. तो जो बच्चे इस तरीके से रूल्स के थ्रू पढ़ने में अनइंटरेस्टेड हैं उनके लिए क्या करें? उनके लिए फिर वही टेक्निक है कि आप थोड़ा लर्न कराएं। ये जो दोनों एक्टिविटीज़ मैंने आपको बताई है ये आप बच्चे को तब भी करा सकते हैं जब आपने रूल्स नहीं बताया। बस फ़र्क इतना है कि जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल दिया अभी वो जो स्टोरी का कि मैंशन आया वर्ड, तो मैंशन का वर्ड, मैंशन का स्पेलिंग आपको पहले लर्न कराना पड़ेगा एंड उसके बाद आपको इस तरीके के पैसेजेस में उसको फिट करके देना पड़ेगा ऑप्शंस के साथ। आज का वीडियो थोड़ा लंबा हो गया है बट I am sure आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर ऐसा है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर दीजिएगा, काफ़ी इनकरेजमेंट मिलता है थोड़ा मेहनत करके वीडियोस बनाने के लिए। इस तरीके के और वीडियोस देखने के लिए देखते रहिए MummyTuber। नमस्ते।